सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को मालूम है, मध्य प्रदेश स्वास्थ्य विभाग MP GROUP 5 का जो लास्ट ईयर जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया था और ये जो एग्ज़ाम था आप लोगों का नवंबर 2022 में ये भर्ती परीक्षा आप लोगों की यहाँ पे कंडक्ट यहाँ पे करा ली गई थी और इसमें कितने कैंडिडेट्स ने भाग लिया था ये जानकारी ऑफिशियली मैं आप लोगों को यहाँ पे प्रूफ के साथ आपको इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। और इसी के तौर पे मैं आपको ये जानकारी दूंगा कि करीब करीब 2023 की परीक्षा में कितने फॉर्म यहाँ पे फिलअप यहाँ पे हुए होंगे। तो एक एक्सपेक्टेड जानकारी हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे। चलिए बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे से जो लास्ट ईयर का जो ऑफिशियल डेटा था इसको हम लोग यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं ये ऑफिशियल डेटा जो है वेबसाइट पे रिलीज़ यहाँ पे किया गया था और इसमें 2022 में जितने भी रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम हुए थे, जितने भी कैंडिडेट्स इसमें अपीयर हुए थे, जितने भी कैंडिडेट्स ने form FILL UP किया था और कितनी पोस्ट थी, सारी जानकारी इसमें आप लोगों को ऑफिशियली प्रोवाइड कराई गई थी। तो हमारा मतलब सिर्फ इसमें यहाँ पे पैरामेडिकल की पोस्ट से संबंधित यहाँ पे रहेगा, जो कि ग्रुप 5 स्वास्थ्य विभाग की भर्ती रहती है। तो सेवेंथ नंबर के पॉइंट पे हम लोगों को यहाँ पे ध्यान देना है। इसमें देखिए क्या-क्या जानकारी इसमें आप लोगों को दी जा रही। तो इसमें जो ग्रुप 5 की जो पोस्ट थी, मीन्स जिसमें Nursing और पैरामेडिकल कैडर की अलग-अलग पोस्ट थी, तो देखिए इसमें जो टेस्ट एडमिट कार्ड यहाँ पे जो जारी हुए, तो टोटल आप लोग यहाँ पे इसमें देख सकते हैं करीब करीब पचास हज़ार चार सौ सत्तावन ये इतने एडमिट कार्ड यहाँ पे रिलीज़ यहाँ पे कर दिए गए थे। तो करीब करीब पचास हज़ार से ज़्यादा FORM FILL UP हुए थे MP GROUP 5 2022 भर्ती, जो कि नवंबर में आप लोगों का एग्ज़ाम कंडक्ट हुआ था। ये सभी पोस्ट को मिला के पचास हज़ार करीब ये जो है एडमिट कार्ड जारी हुए थे और इतने कैंडिडेट्स ने एग्ज़ाम यहाँ पे दिया होगा। और यहाँ पे देखिए अनरिजर्व में करीब करीब पचपन सौ सतहत्तर यहाँ पे कैंडिडेट्स थे और ईडब्ल्यूएस में तेईस सौ बासठ करीब कैंडिडेट्स थे। शेड्यूल कास्ट में निन्यानवे छियासठ ये इतने कैंडिडेट्स थे। शेड्यूल ट्राइब में इक्यासी इकहत्तर इतने यहाँ पे, यहाँ पे जो है एडमिट कार्ड जारी हुए थे। और ओबीसी के देखिए सबसे ज़्यादा थे चौबीस हज़ार चार सौ इक्कीस। तो ये जो है सभी पोस्ट को मिला के कैटेगरी वाइज आपको इसमें बता दिया गया तो कितने फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुए थे और कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे जो है यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाए थे। और इसमें कुछ फॉर्म यहाँ पे देखिए रिजेक्ट भी हुए थे, तो करीब करीब 16 जो फॉर्म है जो कि रिजेक्टेड कैटेगरी में यहाँ पे रखे गए थे। तो करीब करीब पचास हज़ार हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं ये फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुए थे। और पोस्ट भी आप लोग यहाँ पे देखें कितने पदों को इसमें यहाँ पे शामिल किया गया था। तो यहाँ आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं सीट्स पोस्ट। तो टोटल सीट्स यहाँ पे देखिए कितनी थी, बारह सौ इकसठ। तो बारह सौ इकसठ सीट पे करीब करीब पचास हज़ार करीब यहाँ पे फॉर्म यहाँ पे फिलअप यहाँ पे हुए थे। अब आप सभी लोग इसके बाद ये वाला डेटा देखिए जो कि परीक्षा परिणाम यहाँ पे जारी हुआ था सभी सीट्स का मिला के। तो देखिए सभी तरीके के पेपर कोड्स थे, तो ये पेपर कोड्स हैं A B C D E F G H I J K और यहाँ पे देखिए एल और एम। तो करीब करीब तेरह अलग अलग पोस्ट थी। और यहाँ पे देखिए पचास हज़ार चार सौ संतानवे जो कैंडिडेट्स यहाँ पे जो शामिल हुए, तो सबसे ज़्यादा कैंडिडेट्स आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, लिखा है बी। तो जो पेपर जो कोड था बी, इसमें सत्ताईस हज़ार पाँच सौ चालीस कैंडिडेट मीन्स यहाँ पे ये जो पोस्ट थी बी वाली, तो ये STAFF NURSE वाले कैंडिडेट्स थे, Nursing सिस्टर मैटर्न वाली जो पोस्ट थी, तो इसमें STAFF NURSE के कैंडिडेट इसमें यहाँ पे शामिल हुए थे। तो सबसे ज़्यादा जो डेटा यहाँ पे जो देखने को मिला, सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट एग्ज़ाम में अपेयर हुए वो रहे सत्ताईस हज़ार पाँच सौ चालीस। तो करीब करीब यहाँ पे देखिए इनमें बाईस हज़ार पाँच सौ सत्ताईस कैंडिडेट्स प्रेजेंट थे जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, और काफ़ी कैंडिडेट्स पाँच हज़ार ऐसे थे जिन्होंने एग्ज़ाम नहीं दिया, एग्ज़ाम देने नहीं आए। तो हमारा मतलब यहाँ पे ये है करीब करीब ट्वेंटी सेवन थाउजेंड प्लस जो है सिर्फ यहाँ पे जो है जो सीट्स यहाँ पे जो FORM FILL UP यहाँ पे जो हुए, ये STAFF NURSE वाले कैंडिडेट थे, Nursing वाले यहाँ पे कैंडिडेट थे। फिर इसके बाद देखिए सबसे ज़्यादा जो यहाँ पे जो कैंडिडेट्स अपीयर हुए वो कौन सी पोस्ट थी, वो थी देखिए पोस्ट कोड क्रमांक डी, और इसमें देखिए आठ हज़ार पाँच सौ सतासी कैंडिडेट्स यहाँ पे टोटल थे। और ये कौन सी थी, पोस्ट डी। इसमें टेक्नीशियन वाली सभी पोस्ट यहाँ पे शामिल की गई थी, टेक्नीशियंस थे और यहाँ पे पैथोलॉजी टेक्नीशियंस थे और साथ ही साथ इसमें LAB TECHNICIANS भी थे, और यहाँ पे जो है असिस्टेंट LAB TECHNICIAN ये कैंडिडेट्स भी थे, और जो लैब सहायक थे तो ये सभी जो है इसमें यहाँ पे इंक्लूडेड थे, और करीब करीब ये साढ़े आठ हज़ार कैंडिडेट्स जो है इसमें अपीयर हुए थे। और इसके बाद भी देख लेते हैं सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट इसके बाद जो शामिल हुए वो रहे थे हमारे करीब करीब तीन हज़ार एक सौ बयानवे। तो तीन हज़ार एक सौ बयानवे जो कैंडिडेट्स थे ये पोस्ट कोड क्रमांक ई थे और ये PHARMACIST वाले कैंडिडेट्स थे। तो जो यहाँ पे आयुर्वेद के जो PHARMACIST वाले कैंडिडेट्स थे और भी PHARMACIST की जो पोस्ट शामिल की गई थी अलग अलग डिपार्टमेंट्स में, तो करीब करीब ये तीन हज़ार यहाँ पे कैंडिडेट्स थे। तो यहाँ पे देखिए सभी आपको यहाँ पे जो है पेपर कोड्स के बारे में जानकारी दे दी गई।
और करीब करीब इससे ये डेटा यहाँ पे निकल के यहाँ पे सामने आया कि सबसे ज़्यादा जो कैंडिडेट्स जो यहाँ पे जो अपीयर हुए वो रहे थे यहाँ पे Nursing वाले, STAFF NURSE वाले कैंडिडेट्स। उसके बाद जो कैंडिडेट सबसे ज़्यादा यहाँ पे जो पाए गए वो थे यहाँ पे lab technicians means paramedical cadre वाले, और जैसे कि PHARMACIST वाले हो गए, और साथ ही साथ इसमें टेक्नीशियंस की और भी पोस्ट थी। तो ये सभी डेटा आप लोगों को इसमें यहाँ पे उपलब्ध है। और ड्रेसर और डार्क रूम असिस्टेंट वाले कैंडिडेट्स भी थे। तो पोस्ट कोड क्रमांक जो एम है तो इसमें करीब करीब छब्बीस सौ बानवे कैंडिडेट्स जो हैं इसमें यहाँ पे फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुए और ये कैंडिडेट्स यहाँ पे एग्ज़ाम में अपीयर हुए। तो ये हिसाब हम लोगों को इसमें यहाँ पे मिला कि लास्ट ईयर करीब करीब पचास हज़ार कैंडिडेट्स ने यहाँ पे जो है FORM FILL UP किया। टोटल कैंडिडेट्स यहाँ पे इतनों ने यहाँ पे एग्ज़ाम यहाँ पे दिया। और इसमें देखिए आप लोग पोस्ट वाइज भी इन्फॉर्मेशन आप लोग यहाँ पे इसमें चेक कर सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको जो है डेटा ऑफिशियली भी आपको इसमें प्रोवाइड करा दिया गया था। अब दोस्तों सवाल क्या उठता है कि ये जो एग्ज़ाम है आप लोगों का जून, जून 2023 में MP GROUP 5 का एग्ज़ाम आप लोगों का होगा और इसमें कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे जो है एक्सपेक्टेड जो है शामिल यहाँ पे हो सकते हैं। अभी तो ऑफिशियल डेटा आपको नहीं मिल पाएगा, एग्ज़ाम के बाद ही जानकारी मिलेगी, लेकिन जो है एक्सपेक्टेड इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे देना चाहता हूँ। जैसे कि देखिए पिछले बार इतने बैठे, इतने कैंडिडेट्स ने अपीयर हुए थे एग्ज़ाम में, तो एक्सपेक्टेड इस बार कितने कैंडिडेट्स यहाँ पे एग्ज़ाम में शामिल हो सकते हैं। तो देखिए इसमें कुछ चीज़ यहाँ पे मैं ऐड करूँगा। लास्ट टाइम काफ़ी पोस्ट यहाँ पे इंक्लूड नहीं हुई थी। जैसे कि देखिए बताना चाहता हूँ, ANM की वैकेंसी जो है लास्ट ईयर नहीं थी, 2022 के रिक्रूटमेंट में ANM की परीक्षा ये जो है इसमें यहाँ पे शामिल नहीं हुई थी। तो इस बार जो है लेकिन 2023 में ANM का रिक्रूटमेंट जारी हुआ और ANM candidates ने भी इस बार फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुआ। तो इस बार जो है टोटल जो FORM FILL UP हुए होंगे वो ज़्यादा ही आपको यहाँ पे देखने को मिले होंगे। तो पिछली बार देखिए पचास हज़ार करीब थे और इस बार ANM candidates भी यहाँ पे जुड़ जाते हैं। तो करीब करीब ये मान के चलते हैं बीस से पच्चीस हज़ार जो कैंडिडेट्स हैं वो ANM वाले यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे रह सकते हैं। ऐसा मैं यहाँ पे क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए जब लास्ट ईयर ही Nursing कैंडिडेट्स सत्ताईस हज़ार थे तो ANM candidates इस, इस बार बीस से पच्चीस हज़ार यहाँ पे क्यों नहीं हो सकते हैं। हो सकता है थोड़ा आगे हो जाए, हो सकता है थोड़ा यहाँ पे पीछे हो जाए, लेकिन हम लोग जो है एक एक्सपेक्टेड यहाँ पे जो ANM candidates की यहाँ पे जो रेंज यहाँ पे जो मान के चलते हैं वो रहेगी हमारी करीब करीब पच्चीस हज़ार कैंडिडेट्स जो हैं यहाँ पे जो है इस पोस्ट के लिए शामिल हो सकते हैं ANM के रिक्रूटमेंट में। तो करीब करीब ये अगर बीस से पच्चीस हज़ार ANM के कैंडिडेट्स यहाँ पे जो इसमें इंक्लूड हो जाएँगे तो काफ़ी जो है इसमें यहाँ पे FORM FILL UP आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। और दोस्तों इस बार की जो वैकेंसी यहाँ पे जो रिलीज़ की गई, ये देखिए भर्ती विज्ञापन है और इसमें मैं आपको पोस्ट वाइज इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ पे नीचे ले चलता हूँ। तो देखिए इसमें जो है ANM की वैकेंसी तो इसमें इस बार इंट्रोड्यूस यहाँ पे हुई है, साथ ही साथ मिडवाइफ और मल्टीपर्पज़ वर्कर फीमेल, तो ये पोस्ट भी जो है इसमें इंक्लूड यहाँ पे हुई है। तो इस चीज़ का भी जो है टोटल FORM FILL UP पे काफ़ी इफेक्ट यहाँ पे पड़ने वाला है। कुछ पोस्ट यहाँ पे और भी हैं जो कि लास्ट टाइम नहीं थी, इस बार है। जैसे कि देखिए यहाँ पे लिखा है ईईजी टेक्नीशियन, तो ये पोस्ट भी जो है लास्ट टाइम इंट्रोड्यूस नहीं थी, ये इस बार जो है इंट्रोड्यूस हुई, तो इस चीज़ का भी फ़र्क पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए कैथलैब करके यहाँ पे एक पोस्ट थी, वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो जो कैथलैब वाली कैथलैब वाली जो पोस्ट थी वो अलग से नोटिस में जारी हुई थी, और वो नोटिस कौन सा था जिसमें ये बोला गया था कि आप लोगों की वैकेंसी इंक्रीज़ कर दी गई थी। तो देखिए 4792 ये वैकेंसी जो है शुरुआत में रिलीज़ हुई थी और फिर वैकेंसी को बढ़ा दिया गया था, नोटिस जारी हुआ था। तो नोटिस मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये चौदह पेज का करीब करीब ये नोटिस जारी हुआ था, जिसमें बोला गया था कि वैकेंसी को बढ़ाया जा रहा। और यहाँ पे देखिए टोटल जो है फोर एट फाइव टू ये पोस्ट यहाँ पे इसमें शामिल हो गई थी। करीब करीब साठ पदों को जो है बढ़ा दिया गया था। और मैंने आपको ये भी जानकारी दी थी कि कौन-कौन सी पोस्ट यहाँ पे बढ़ाई जा रही। तो देखिए जो मैंने आपको बताया था ना कि कैथलैब जो टेक्नीशियन की जो पोस्ट थी, तो ये इस बार जो है अलग से इस बार इसको यहाँ पे डिफाइन किया गया, इस बार इंट्रोड्यूस यहाँ पे किया गया। तो जो नई नई पोस्ट इसमें यहाँ पे जो निकाली गई, जैसे कि देखिए A N M, midwife, multipurpose worker female और यहाँ पे cath lab technician, E E G technician, तो ये सभी कैंडिडेट्स भी इस बार यहाँ पे इस बार शामिल होंगे। और पिछली बार के रिक्रूटमेंट में और इस बार के रिक्रूटमेंट में काफ़ी फ़र्क ये भी रहेगा कि लास्ट टाइम जो वैकेंसी थी वो कितनी थी, करीब करीब 1200 करीब यहाँ पे ये वैकेंसी शामिल हुई थी, 1200 प्लस करीब पद थे। और ये कौन सा रिक्रूटमेंट था, 2022 का जो आप लोगों ने दिया था। इसके बाद अभी जो वैकेंसी यहाँ पे जो रिलीज़ हुई, और जैसा कि आपको मालूम है देखिए 4852, तो देखिए करीब करीब 4852, सिंपल हम लोग कह सकते हैं 4800 प्लस पोस्ट इसमें यहाँ पे जो है, और ये 2023 का रिक्रूटमेंट यहाँ पे रहने वाला है। अब देखिए 2022 में कितने थे फॉर्म, मैंने आपको बताया, ऑफिशियल डेटा दिया, करीब करीब ये पचास हज़ार प्लस यहाँ पे साढ़े पचास हज़ार थे, लेकिन हम लोग यहाँ पे लमसम यहाँ पे मान के चलते हैं पचास हज़ार फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुए थे। तो 2023 में कितने हो सकते हैं, 2023 में देखिए मैं आपको यहाँ पे एक एक्सपेक्टेड आंकड़ा मैं आपको यहाँ पे देना चाहता हूँ, नब्बे हज़ार से लेकर जो है एक लाख तक जो है आप लोगों को ये टोटल फॉर्म आपको फिलअप देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। और ये फॉर्म इसमें यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे वो रहेंगे STAFF NURSE की पोस्ट के लिए, ANM की पोस्ट के लिए, और जो मल्टीपर्पज़ जो फीमेल वर्कर की जो पोस्ट है उसके लिए, और यहाँ पे कुछ और पोस्ट यहाँ पे जो इंट्रोड्यूस हुई तो उनमें भी form fill up वहाँ पे होने वाले हैं। और जो बाकी की जो पोस्ट हैं जो पिछले साल भी थी और इस साल भी हैं, तो इनमें भी तो form fill up यहाँ पे किए जाएंगे, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट्स ने जो है अपने अपने क्वालिफिकेशन कंप्लीट कर ली, काफ़ी कैंडिडेट्स ने जो है अपने अपने रजिस्ट्रेशन भी जो है यहाँ पे पा लिए। तो ये कैंडिडेट्स ने भी फॉर्म यहाँ पे फिलअप किया और ये कैंडिडेट्स भी जो है इस बार यहाँ पे एग्ज़ाम में शामिल होंगे। तो करीब करीब नाइन्टी थाउजेंड से लेकर जो है वन लाख तक के जो है ये आप लोगों को form fill up आपको देखने को मिल सकते हैं। और जब कभी भी ऑफिशियल डेटा आपको देखने को मिलेगा, इतना ही आप लोगों को देखिए इन्फॉर्मेशन आपको देखने को आपको यहाँ पे मिलने वाली है। और लास्ट टाइम जो है वैकेंसीज़ कम थी, इस टाइम वैकेंसी ज़्यादा है, तो इस चीज़ का भी जो है फ़र्क आपको देखने को मिलेगा और ये काफ़ी इफ़ेक्ट करेगा इस बार जो टोटल फॉर्म यहाँ पे फिलअप यहाँ पे जो हुए हैं। और एग्ज़ाम की ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे चुका हूँ कि जो एग्ज़ाम की जो डेट है ऑलरेडी डिसाइडेड है, एग्ज़ाम जो है आपका कंडक्ट कराया जाएगा। और देखिए ग्रुप फाइव का ये रिक्रूटमेंट है 2023 का, और इसकी जो एग्ज़ाम की डेट है इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है सत्रह जून 2023। तो इस डेट से जो है आप लोगों के एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे और आप लोगों को जो है एग्ज़ाम में शामिल होना है। और उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी और जून में आप लोगों का एग्ज़ाम जो है यहाँ पे रहने वाला है। और ये बिल्कुल भी आप लोग ना देखें कि कितनी पोस्ट आप लोगों के लिए रहेंगी, कितनी सीट्स आप लोगों के लिए रहेंगी। आप लोग सिर्फ ये देखिए कि सिर्फ आपको कितनी सीट चाहिए, मीन्स आप इंडिविजुअल पर्सन को कितनी सीट चाहिए, सिर्फ एक ही तो सीट आपको यहाँ पे चाहिए, तो आप लोगों को उसी के लिए आपको जो है प्रिपरेशन करनी है और उसी एक सीट के लिए जो है आप लोगों को अपनी प्रिपरेशन करनी है। और सबसे ज़्यादा जो डिज़र्विंग जो कैंडिडेट होगा सिर्फ उसी को वो सीट वहाँ पे मिलेगी। और बाकी जो प्रीवियस पेपर्स हैं MP GROUP 5 के, तो जो एग्ज़ाम हुआ था नवंबर 2022 में, तो मेरे पास ये प्रीवियस पेपर्स अवेलेबल हैं। STAFF NURSE के 2021-2022 के टोटल 9 पेपर्स की पीडीएफ फाइल मेरे पास ये अवेलेबल है। LAB TECHNICIAN का 2022 का एक पेपर मेरे पास अवेलेबल है। PHARMACIST का भी 2022 का एक पेपर मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल है। और एक्सरे टेक्नीशियन इसका भी एक पेपर मेरे पास अवेलेबल है। रेडियोग्राफर का भी एक पेपर मेरे पास यहाँ पे अवेलेबल है, ये भी 2022 का रहेगा। एक्सरे टेक्नीशियन का भी 2022 का ये रहने वाला है। और ओटी टेक्नीशियन का भी मेरे पास जो है लास्ट ईयर का जो 2022 का एग्ज़ाम हुआ था एक ही शिफ्ट में, ये पेपर भी अवेलेबल है। और ड्रेसर की पोस्ट के लिए भी ये मेरे पास यहाँ पे एक पेपर अवेलेबल है जो कि 2022 में हुआ था। यदि आपको प्रीवियस पेपर चाहिए तो चैनल का व्हाट्सअप नंबर मैं आपको दे देता हूँ, Seven four one double five four three six five nine. WhatsApp पे आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं और पेपर्स जो हैं चार्जेबल रहेंगे। जैसे ही आप लोग जो है अमाउंट पे कर देंगे व्हाट्सएप पे ही आपको तुरंत प्रीवियस पेपर मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये प्रीवियस पेपर्स की जानकारी भी मैंने आप लोगों को यहाँ पे दे दी। और व्हाट्सएप ग्रुप आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मैंने आपको दे दी, आप लोग उस पर क्लिक कर देना और व्हाट्सएप ग्रुप जो है आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी अपडेट्स हैं मध्य प्रदेश Nursing और पैरामेडिकल भर्ती से संबंधित और स्वास्थ्य विभाग की सभी वैकेंसीज़ की जो भी मैं अपडेट प्रोवाइड कराता हूँ, सारी जानकारी आपको ग्रुप में मिल जाएगी। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके लिंक पे क्लिक करके आप लोग ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। चाहे तो आप लोग वीडियो भी लाइक कर पाएंगे, कर सकते हैं और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। कोई भी अपडेट, कोई भी इन्फॉर्मेशन आपसे ना छूटे MP GROUP 5 से संबंधित। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक करें। MP GROUP 5 हर जानकारी आगे भी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.